सूर्यास्त के बाद भूलकर भी न करें ये काम, घर में नकारात्मक ऊर्जा का होगा वास, हर समय होंगे झगड़े कलेश। वास्तुशास्त्र के अनुसार सूर्यास्त के बाद कई काम करने की मनाही होती है। ऐसा करने से धन की देवी माँ लक्ष्मी नाराज हो सकती हैं और लोगों को आर्थिक तंगी का सामना करना पड़ सकता है। वास्तु की माने तो कुछ कार्य सूर्यास्त के बाद नहीं करने चाहिए। ऐसा करने से लोगों की जिंदगी में संकट पैदा हो सकते हैं और धन की देवी माँ लक्ष्मी उनसे नाराज हो सकती हैं। मान्यताओं के अनुसार देवी लक्ष्मी का आशीर्वाद पाने के लिए कुछ चीजें हैं जिन्हें रात में करने से बचना चाहिए। वास्तु का पालन न करने से आपके घर में वित्तीय समस्याएं पैदा हो सकती है। सूर्यास्त के बाद न छुएं तुलसी। हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि सूर्यास्त के बाद पौधे नहीं छूने चाहिए। खासतौर पर शाम के समय सूर्यास्त के बाद भूलकर भी तुलसी के पौधे को स्पर्श नहीं करना चाहिए। यहाँ तक कि सूर्यास्त के बाद तुलसी में जल भी नहीं देना चाहिए। माना जाता है कि सूर्यास्त के बाद तुलसी को स्पर्श करने, तोड़ने आदि से मां लक्ष्मी नाराज होती हैं, जिससे आपके घर में धन की कमी होने लगती है और दरिद्रता आने लगती है। सूर्यास्त के बाद न करें इस चीज का दान। द्वार पर आए किसी भी व्यक्ति को खाली नहीं लौटाना चाहिए। यही एक मनुष्य का धर्म होता है, लेकिन सूर्यास्त के बाद दही का दान नहीं करना चाहिए। दही को शुक्र ग्रह से संबंधित खाद्य पदार्थ माना जाता है और शुक्र को धन वैभव का प्रदाता माना गया है। सूर्यास्त के समय या सूर्यास्त के बाद दही का दान करने से सुख समृद्धि में कमी आती है। आपको आर्थिक समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है।